अब आपको छुट्टी लेने के लिए न तो लैपटॉप की ज़रूरत है, न तो कंप्यूटर की ज़रूरत है, न तो आपको साइबर कैफ़े जाने की ज़रूरत है। आप अपने मोबाइल से बहुत आसानी से किसी भी प्रकार की छुट्टी हो, चाहे वो casual leave हो, चाहे वो CCL यानी कि चाइल्ड केयर leave हो या medical leave हो, आप किसी भी प्रकार की छुट्टी अपने मोबाइल से बहुत आसानी से ले सकते हैं। इसके लिए करना क्या होगा, आपको अपने मोबाइल के किसी ब्राउज़र में जाना होगा, जैसे गूगल क्रोम ब्राउज़र या कोई भी ब्राउज़र हो सकता है। उसके सर्च बार में आपको टाइप करना होगा E H R M S, space देना है आपको और फिर आपको लिखना है यू पी यू पी और फिर आप इसे सर्च कर दीजिए। जैसे आप इसे सर्च करेंगे आपके सामने एक पेज खुल के आएगा। इसमें सबसे पहले लिखा है मानव संपदा, आपको इसको क्लिक करना है। जैसे आप इसे क्लिक करेंगे आपके सामने मानव संपदा उत्तर प्रदेश का होम पेज खुल के आएगा। यहाँ पर आपको करना क्या है, ये देखिए E H R M S login है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब आपके सामने एक पेज खुल के आएगा। इसमें देखिए सबसे ऊपर लिखा हुआ है डिपार्टमेंट नेम, आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो जो भी कर्मचारी जिस डिपार्टमेंट का है, जैसे देखिए सबसे पहले एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट है, फिर आपका एग्रीकल्चर एजुकेशन डिपार्टमेंट है, फिर एनिमल हस्बेंड्री है। इस टाइप से आप जिस भी डिपार्टमेंट के हैं वो डिपार्टमेंट आप सेलेक्ट कर लेंगे। जैसे मैं बेसिक एजुकेशन डिपार्टमेंट का हूँ तो देखिए ये बेसिक एजुकेशन है, मैं इसे सेलेक्ट करता हूँ। जैसे आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो अगली वाली रो में लिखा हुआ है डायरेक्टरेट ऑब्लिक हेडक्वार्टर। जो भी आपके डायरेक्टरेट हो या हेडक्वार्टर हो वो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। तो जैसे आपने बेसिक एजुकेशन को सेलेक्ट किया, यहाँ पर लिखा हुआ आ गया डायरेक्टरेट ऑफ बेसिक एजुकेशन। अगर नहीं आता है तो आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आपके सामने ऑप्शन आ जाएगा और आप इसे सेलेक्ट कर लेंगे। फिर आपको नीचे आना है, आपको अपनी यहाँ पर यूज़र आईडी डालनी है। जो भी आपको डिपार्टमेंट की तरफ से यूज़र आईडी मिली हुई है वो आप यहाँ पर एंटर कर देंगे। मैं अपनी यूज़र आईडी यहाँ पर एंटर करता हूँ। जैसे ही आपने अपनी आईडी एंटर की तो अगर आपने अपना पासवर्ड बाय डिफ़ॉल्ट सेट किया हुआ है तो यहाँ पर वो ऑटोमेटिकली आ जाएगा, नहीं तो यहाँ पर आपको प्रेस करके और अपना पासवर्ड यहाँ पर टाइप करना होगा। जैसे मैं अपना पासवर्ड यहाँ पर टाइप कर देता हूँ। पासवर्ड आपको टाइप करने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पर देखिए कैप्च टेक्स्ट लिखा हुआ है, ये आपको यहाँ पर एंटर करना होगा। तो जैसे यहाँ पर जो कैप्च है वो लिखा हुआ है सिक्स, फिर आपके स्मॉल यू है, फिर स्मॉल डी है, फिर कैपिटल एन एम है, फिर स्मॉल आई है और फिर कैपिटल एस है। कैप्च यहाँ पर एंटर करने के बाद आपको नीचे देखिए ग्रीन स्ट्रिप पे Login लिखा हुआ है, Login पे प्रेस करना है। जैसे आप Login पे प्रेस करेंगे आपके सामने एक पेज खुल के आएगा। इस पे लिखा हुआ है, देखिए क्या लिखा हुआ है, department of Directorate of basic education Uttar Pradesh. उसके नीचे आइए, देखिए अगर आप छुट्टी लेना चाहते हैं तो देखिए सबसे पहले यहाँ पर लिखा हुआ है online A C R oblique A P A R, फिर यहाँ पर देखिए ट्रांसफ़र मॉड्यूल, फिर देखिए सैलरी स्लिप है, फिर ऑनलाइन लीव है। तो अगर आपको सैलरी स्लिप चाहिए तो वो भी आप यहाँ से ले सकते हैं, या अगर आपको आप ट्रांसफ़र अप्लाई करना है तो आप यहाँ से कर सकते हैं। हमें ऑनलाइन लीव चाहिए तो हम ऑनलाइन लीव पे क्या करेंगे, क्लिक करेंगे। जैसे ही आप ऑनलाइन लीव पे क्लिक करेंगे, देखिए यहाँ पर आपके सामने कुछ ऑप्शंस आ रहे हैं। यहाँ पर सबसे पहले लिखा हुआ है apply लीव, तो आपको apply लीव पे क्लिक करना है। एक पेज खुल के आया है, इस पर क्या लिखा हुआ है, एम्प्लॉय लीव फॉर्म। देखिए सबसे पहले इसमें क्या है, देखिए जो भी आप लीव लेना चाहते हैं ये इसका फॉर्म है। इसमें सबसे पहले लिखा हुआ है रिपोर्टिंग ऑफिसर, तो देखिए इसके सामने ब्लू कलर पे यहाँ पर देखिए सेलेक्ट लिखा हुआ है। सबसे पहले आपको अपने रिपोर्टिंग ऑफिसर को सेलेक्ट करना पड़ेगा जो आपकी छुट्टी को सैंक्शन करेगा। तो आप यहाँ पर सेलेक्ट पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर लिखा है अपडेट रिपोर्टिंग ऑफिसर, तो आपको अपने जो रिपोर्टिंग ऑफिसर है उसको अपडेट करना होगा। इसमें जो सबसे पहले वाली रो है इस पर लिखा हुआ है देखिए ऑनलाइन सर्विस, तो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। जैसे आप सेलेक्ट करेंगे तो जो भी आप चाहते हैं, जैसे आप लीव चाहते हैं तो आप लीव पे क्लिक करेंगे। फिर आप दूसरे नंबर की रो पे आएंगे, देखिए उत्तर प्रदेश ऑटोमेटिकली लिखा हुआ है। फिर आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिखा है ऑफिसर लेवल, तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, सबसे पहले लिखा हुआ है सेक्रेटरी, फिर लिखा हुआ है डायरेक्टर बेसिक एजुकेशन, फिर officer of additional director basic. आप नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पे लिखा है ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, क्योंकि आपकी छुट्टी को जो सैंक्शन करेगा वो ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर है, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे, आप नीचे आएंगे तो देखिए डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर डिस्ट्रिक्ट पे क्लिक करेंगे। आप जिस भी डिस्ट्रिक्ट के एम्प्लॉय हैं वहाँ पर आपको सेलेक्ट करना होगा। जैसे मैं वाराणसी डिस्ट्रिक्ट का हूँ तो मैं वाराणसी को सेलेक्ट करता हूँ। फिर उसके नीचे आएंगे, देखिए यहाँ पे लिखा है ऑफिस, तो ऑफिस पे आपको सेलेक्ट करना है। जैसे आप इसे सेलेक्ट करेंगे तो आप जिस भी ब्लॉक के, जो आपने डिस्ट्रिक्ट ऊपर एंटर किया है, आप जिस उस डिस्ट्रिक्ट के जिस भी ब्लॉक में हैं उसके बीईओ को आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। यहाँ पर देखिए वाराणसी डिस्ट्रिक्ट के अलग-अलग ब्लॉकों के बीईओज़ हैं, तो मैं अपने ब्लॉक के बीईओ को यहाँ पर सेलेक्ट कर लेता हूँ। जैसे हम इसे सेलेक्ट करेंगे हमें अगली रो पे आना पड़ेगा। फिर यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है डेजिग्नेशन, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे तो जैसे आप यहाँ पर क्लिक करेंगे तो देखिए यहाँ पर जो आपका रिपोर्टिंग ऑफिसर है उसका डेजिग्नेशन लिखना है, तो आप इसमें नीचे आएंगे तो देखिए यहाँ पर लिखा है ब्लॉक एजुकेशन ऑफिसर, यहाँ पर आप क्लिक करेंगे। जैसे आप इसको क्लिक करेंगे उसके बाद आपको नीचे वाले रो पे आना है। तो देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है रिपोर्टिंग ऑफिसर। ये सारी चीज़ें सेलेक्ट करने के बाद जब आप अपने ब्लॉक के बीईओ को सेलेक्ट करेंगे, अपने डिस्ट्रिक्ट को सेलेक्ट करेंगे, तो सबसे लास्ट वाली रो पे जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके बीईओ का नाम लिखा हुआ आ जाएगा, उसे आप सेलेक्ट कर लीजिए। आप सारे रो आपने फिल कर दिए हैं। उसके बाद आपको सबसे नीचे देखिए दो ऑप्शन है, सेव और कैंसिल, तो आपको सेव पे क्लिक करना है।
फिर देखिए आपके सामने एक मैसेज आया हुआ है कि are you sure to update, तो आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है। यहाँ पर देखिए एक मैसेज और लिखा हुआ आया है, data has been successfully saved, कि आपने जो भी डाटा यहाँ पर फिल किया है अपने रिपोर्टिंग ऑफिसर को सेलेक्ट करने के लिए वो सक्सेसफुली सेव हो चुका है। अब आपको यहाँ पर ओके पे क्लिक करना है। जैसे आपने ओके पे क्लिक किया, वापस आप अपने उसी पेज पे पहुँच जाएंगे। अब आपको यहाँ पर फिर से जो ऑनलाइन लीव है यहाँ पर क्लिक करना है। फिर यहाँ पर देखिए apply leave है, तो आप apply leave पे क्लिक करेंगे। देखिए यहाँ पर आ गया आपका एम्प्लॉय लीव फॉर्म। अब आपको अपने लीव का जो फॉर्म है वो यहाँ पर फिल करना है। देखिए सबसे पहले वाली रो क्या थी, रिपोर्टिंग ऑफिसर, तो वो सेलेक्ट हो चुका है। यहाँ पर आपने जो अभी फॉर्म फिल किया उसमें आपने अपने रिपोर्टिंग ऑफिसर को यहाँ पर सेलेक्ट कर लिया है। अब आप अगली रो पे आइए। देखिए यहाँ पर लीव टाइप लिखा हुआ है, यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा। अब आपके सामने बहुत सारे ऑप्शंस हैं। देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है सबसे पहले अर्नड लीव, फिर है स्टडी लीव, फिर casual leave, फिर यहाँ पर है रिस्ट्रिक्टेड हॉलीडे, फिर आपके पास स्पेशल लीव है, फिर medical लीव है, फिर एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी लीव है, फिर फिर आपके पास यहाँ पर देखिए medical leave oblique half pay leave. तो इतने सारे यहाँ पर लीव के ऑप्शंस हैं। आपको जो भी लीव चाहिए आप उसे सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। देखिए जैसे हमें मुझे casual leave चाहिए तो मैं casual leave पे क्लिक करूँगा। अब देखिए अगली रो में आप जिस डेट से जिस डेट तक छुट्टी चाहते हैं, तो फ्रॉम डेट में आपको जब आप छुट्टी जाना चाहते हैं और टू डेट आप जब तक छुट्टी चाहते हैं, इस दोनों रो में आपको यहाँ पर वो डेट यहाँ पर एंटर करनी पड़ेगी। अब देखिए जैसे अगर आपको आधे दिन की छुट्टी चाहिए तो इन दोनों के बीच में देखिए हाफ डे लिखा हुआ है, तो आप सेम डेट दोनों में मेंशन करेंगे, फ्रॉम डेट में भी और टू डेट में दोनों में सेम डेट मेंशन करेंगे और यहाँ पर आप हाफ डे पे क्लिक कर देंगे तो आपको आधे दिन की छुट्टी मिल जाएगी। अब देखिए आप नीचे आएंगे तो यहाँ पर लिखा हुआ है देखिए लीव डे, अगर आपको एक दिन की छुट्टी चाहिए तो यहाँ पर जो भी आप डेट को सेलेक्ट करेंगे उसके अकॉर्डिंग यहाँ पर लीव डेज़ लिखा हुआ आ जाएगा। देखिए यहाँ पर तीन रो और हैं, ये तभी आपकी फिल होंगी जब आप यहाँ पर लीव का टाइप चेंज करेंगे। जैसे आपने यहाँ पर तो casual leave लिया है, तो casual leave के केस में आपको ये तीनों रो, ये वाली रो, ये वाली रो और ये वाली रो, आपको ये तीनों casual leave के केस में नहीं भरना है। जब आप यहाँ पर medical leave लेंगे या आप चाइल्ड केयर लीव लेंगे तो उस केस में आपको ये तीनों रो भी भरनी होगी, जिसमें सबसे पहले लिखा दिखाई ground on which leave is applied for, कि किस ग्राउंड पे आप लीव लेना चाहते हैं, एड एड्रेस ड्यूरिंग लीव, यानी कि लीव के ड्यूरिंग जो आपका एड्रेस है वो यहाँ पर फिल करना है। और यहाँ पर लिखना है अपलोड अटैचमेंट, यहाँ पर लिखा है देखिए चूज़ फाइल लिखा हुआ है। इसका मतलब ये है कि जैसे अगर आप medical लीव पे जाना चाहते हैं तो जो हॉस्पिटल की पर्ची वगैरह है वो आपको यहाँ पर चूज़ फाइल में, जब आप चूज़ फाइल को क्लिक करेंगे तो यहाँ पर देखिए, जैसे आपके पास यहाँ पर मोबाइल में आपने गैलरी में सेव किया हुआ है या जहाँ भी सेव किया हुआ है वहाँ पर आपको ऑप्शन आएगा, फाइल में ही सेव होता है तो आप फाइल पे क्लिक करेंगे और वो जो अटैचमेंट है उसको सेलेक्ट करेंगे तो वो यहाँ पर आपका आ जाएगा। यहाँ पर चूज़ फाइल में वो फीड हो जाएगा। उसके बाद आपको ये सारी एंट्रीज़ भरने के बाद यहाँ पर सबमिट पे क्लिक करना है। जैसे आप सबमिट पे क्लिक करेंगे आपके पास एक कंफर्मेशन मैसेज आएगा, आपकी जो छुट्टी है वो apply हो चुकी है और इस कंफर्मेशन मैसेज के साथ आप छुट्टी पे जा सकते हैं। I hope आपको ये जो पूरा ट्यूटोरियल है वो अच्छे से समझ में आया होगा। अब आप अपने मोबाइल से ही बहुत आसानी से छुट्टी ले सकते हैं, आपको कहीं भी जाने की ज़रूरत नहीं है। धन्यवाद।